तो इस वीडियो में हम आज पढ़ेंगे कि हम कैसे पैनल्स का यूज करते हैं पैनल्स क्या होते हैं जे पैनल्स उसके बारे में पढ़ेंगे ठीक है तो लास्ट वीडियो में हमने देखा हुए था कि हमने फ्लो लियाउट के बारे में पढ़ा ग्रिक ले लियुक्त को अच्छे तरीके से लूब अच्छे से एरेंज कर सकते हैं अपने अपने फ्रेम के अंदर ठीक है तो फ्रेम में हम सारे कंपोनेंट्स एक सांथ नहीं करें यहां हमें लास्त एग्सांपल में भी आपको बतलाया था कि हम जाएंब को करते हैं, जाएंचे कि इंट्रोड़क्शन दिया हुआ था, तौ मैं आपको बताया था कि अगर हमने इस फ्रेम क्रीएट किया हुआ है, इस तरह इसे एक frame है, तो हम इसमें buttons इसमें और भी fields होते है, text field, text area, यह हम directly ऐसे add नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो हमें एक layout create करना होता है, योगी complex layouts होते हैं, जो हम तोकड़ों में बनाते हैं, ठीक है, अगर एक हमको बहुत बड़ा layout create करना है, जो बहुत सारे components है, तो हम इसको तोकड़ों में create करते हैं, तोकड़ों में कैसे, हमारे पास एक और container होता है, जिसको हम कहते है J-panel, J-panel को हम यहाँ पर ऐसे कुछ माली जीए, यहाँ पर दो हमने J-panels को add किया, और इस J-panel के अंदर हम एक form create कर दिया, यहाँ पर हमने table create किया, तो यह दो पार्ट में divide हो गया हमारा layout, एक J-panel पहला J-panel और एक दूसरा J-panel, तो इस तरह से हम इसको manage करने में असानी होती है, तो J-panels का use हम क्यों करते हैं, एक frame के अंदर हम और भी complicated layouts होते हैं, उनको create करने के जीए J-panel का use करने, तो J-panel एक container तो J-panel के अंदर हम दूसरे components को add कर सकते हैं, तो देखते हैं कैसे इसका use करने, उसके लिए मैं एक नए example create कर ले तो मैंने आप बनाया हुआ है app 3, तो मैं यहां पर एक और class create कर लेता हूँ, मैंने आप लिखा, न्यू, java class, new java class app 4, यहां पर फठाक से मैं frame create कर ले ता हूँ, जो basic code हो, मैं यहां पर लिख लेता हूँ, तो मैंने यहां पर लिखा, मैंने यहां पर लेका एक्स्टेंड्स एक्स्टेंड्स जे फ्रेम जे फ्रेम और यहां पर यहां पर मैंने कहा आहं पूर कंसरपर क्रियेट किया हमने का इस डान यहां इस किम निगIndra रहीं द्रफोड सब्सक्राइबन अं द्रॉक यहां जथे का आउपव यहां ईसकि Sig Carnaud Bar ले आउट हमें आपर सेट करना चाहते हैं तो बॉर्डर ले आउट के लिए आप लास्ट वीडियो देख ली जिसके बाल आपको असानी से समय आए बॉर्ड ले आउट सेट किया हुए नाव कंस्ट्रक्टर कॉल करेंगे तो हमने का एप फूर एप फूर एप फूर हमने का नियू नियू एप फूर फाइन और जो टाइटा लोगा हमारे अडर का जैसे कि आप देखू इन अड़ीन में आप टाइटल क्या है सुएंगे एप्लिकेशन वन अपाची नडवीन तो यह टाइटल है तो टाइटल कैसे का साइट करते हमने का दिस डॉर्ट सेट टाइट ऐखिएंगे तो यहां पर आप देखोगे यहां पर एक class जे पैनल झॉर्ट क्लास जो की याव आजर सुन पैकेज में और जिसका ultimate parent, parent कौन, है awt का component class मतलब कि यह component है और साथ ही साथ aw container तो यह container है container किसे कहते हैं जो कि अपने अंदर दूसरे components को hold कर सकता है उसे हम container कहते हैं तो jpanel एक container class है ठीक है तो बात करते हैं container कैसे create करेंगे jpanel का जो constructor है क्या-क्या है यहां पर हम एक zero parameter constructor call करेंगे और देखेंगे ठीक है तो यहां पर मुझे add करना है jpanel तो मैं यहां पर एक private member create कर लेता हूं मैंने का private private jpanel private jpanel इसका नाम हमने रखा panel one panel one और इसी तरह से मैं एक और panel create कर लेता हूं मैंने का panel two तो दो panels मैंने create किये मैं उसे frame मैं add करूंगा तो मैं क्या यहां पर क्या करने जा रहा हूं कि मैं यहां पर एक frame create किया हुआ है मैंने frame create किया है ऐसा मैंने दो panel को create किया यह दो panels है पैनल का कोई height नहीं है कोई bit नहीं है भी तो मैंने यहां पर set सब्सक्राइब च्र melhores थे सब्सक्राइं किया हूँ टो मैं इन दौनों को यहां पर एड्र करना है इसकी तार से हमने कहा पैनल को एड करना है दो एड हो गाँ होंगे, रन करेंगे अप्लिकेशन को, तो नल पर इंटर अक्ष्यक्षन क्योंकि मैंने उसे इनिशलाइज रहीं किया है, तो इनिशलाइज करेंगे पहले उसको, तो हमने यहां पर का पैनल one is equal to हमने का new j panel new j panel इसी तरह से मैंने panel two को भी initialize किया now उसे add करेंगे तो यह simply add हो जाएंगे add हो गाए है यह हमको so नहीं हो रहे है क्योंकि जो इसका color है background color वो same as frame के color जैसा है ठीक है को problem नहीं है इसको देखेंगे तो आप देख रहा होंगे तो मैंने भी application को close किया है लेकिनी close नहीं हुए ठीक है उसका क्या reason नहीं है कि मैंने set default operation यहाँ पर नहीं लिखा है मैंने कहा this dot this dot set default close operation मैंने कहा exit on exit on close एक्जित on close fine तो सभी है इसके वाने पैनल को एड़् कर दिये तो पैनल जो ओवर्राइड हो गया होगी तो इसके लिए हमने बढ़ा था लाश्क्रास में हमने ले ईपना तो हमने ले आउट सेट किया बॉर्डर ले आउट ना बॉर्डर ले आउट में आपको बताना होगा किस पैनल को आप किस साइड पर एड करना चाहिए मैं इसको एक को इस्ट में और एक को वैस्ट में आड करना चाहिए मैंने आप लेखा बॉर्डर ले आउट बॉर्डर ल सब्सक्राइब तो हो इसान को इसे बात की तो मैंने इस को एड किया नॉग का लज़्ी मुझे सौंज में नहीं आएगा कौन सा वाल काहा है दो तो मैं से कलर एड करता हूं तो आप देखिए कि आउट पड़ें आपर क्या होगा एक होगा येलो एक होगा ग्रीन और दो पैनल आपको फ्रेम में सो होंगे विकेशन को रन करेंगी तो आप देख रहे हैं कि यहां पर मैंने इसको Add कर दिया ठीक है तो जो 책時間 वाला था वो तो civिल स्क्रीन गया है तेखिएंगे कौन सासा सेंटर में तो यलोवाला जो है पैनल टू और पैनल टू सेंटर में तो से अलॉटर वाले ज़ाधा है तो अगर आप ग्रीन वाले का साइज बढ़ेस्ट बढ़ाना चाहते हैं तो यहां पर एक और मैथट है मारे पास हमने पैनल 1.set सैज, set preferred size आपको यहां पर यूज करना है, set preferred size तो preferred size आप क्या चाहते हैं यहाँ पर आपको एक dimension pass करना है, dimension object create करीगा, हमने का new dimension, new dimension और height and width देना, आपको सबसे बहले width कितना चाहते हैं, तो मैंने कहा 200 और जो height है, वो height है, वो full होगी, आप अगर height यहां पर 50 pass करते तो इस तरह सी आँ पर काम करता है और यान पर और यहांपर इंक्रीज कोराइब का यूज कैसे कर सकते आप इस पैनल में अध्र nesakragea देखते है तो यहांपर और भी पैनल को मियाँपरा का Panel 3, इसके बाद हमने का Panel 4 जी कहा है, 4 मैंने पैनल मना एक और पैनल के मैंने का Panel 5, मैंने पांच पैनल को यहाँ पर create किया है, सभी को initialize करेंगे, तो हमने यहाँ पर का 3, 4, and 5 और सभी में बैग्रांड कलर हम change कर देते हैं, तो यहाँ पर मैंने का 3, 4, and 5 और यहाँ जो यहां पर हमने कहा प्हें यहां पर orange तो यह मैंने कुछ color set की हैं now इनके जो sizes ह् मिसिवों आपको set करने पड़ेंगी तो मैंने इसके sides को set कर देता हूँ मैंने आंदा panel one और panel two तो center में तो उसको choice set करने ज़रा इनकर थ्री four and five तो यहां पर मैंने आप five इनका डाइमेंशन से में रहने देते हैं इसके बाद हमने का एड करना है तो एड कर देंगे हमने का पैनल थ्री को कहां पर एड करना है तो हमने का बॉडल ले आउट डॉर वेस्ट में एड करना है इसके बाद हमने का इसे नॉर्थ में एड करना है इसके बाद हमने इसे का स खेण है यह पर आपको यहां पर सिर्फ हो रहा है वह सिर्फ हातर है मैं कि यह में सकते है नहीं कोछ पर क्यों को आज यह पैasında Cameraow हुआ है चैनल है और भी सिर्फ होता है और लोटमे में अग्येस को साउत में और नॉर्थ में इनको add कर रहा हूं। उनका width तो फूल रहेगा लेकिन उनका height मैं adjust कर सकता हूं। पैनल 4 & 5 का मुझे height adjust करना है तो 4 & 5 को उनका height मुझे adjust करना है तो height को मैं कर दे रहा हूं 100 पर नीचे आपको दिखाई देंगे इसके बाद इसको वेस्ट और एस्ट है इनका मुझे हाइड कंट्रोल करने की जुरूत नहीं कि अब मैं विट्ट कंट्रोल करूगा हाइड क्योंकि इसके फ्रेम के बराबर होगी पैनल टू एंड पैनल थी की बात करेंगे पैनल टू प पैनल टी पैनल वन ए पैनल फी टू अंडर्ड टू एक बार इसे र technical करते हैं तो आप देखो कि है यहां पर यह अज़स्ट हो चुका है, ठीक है, तो जो मैंने कहा, आपको समझ में आ रहा होगा, कि मैंने यहां पर क्या यहां पर आपको बताया, कि अगर मैं South में एड करता हूँ और North में, यह हो गया South का अगर मुझे यहां पर मैं इसी size set करता हूँ इसकी width होगी वह same as frame होगी इसकी width को मैं control करने की ज़रूत नहीं कि इसकी width को यहां पर 100 पास किया हुआ और मैंने इसका height 100 set किया, तो यह 100 height है equal height, now इसकी width को मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, now अगर मैंने east और west में set की है, तो मैं इनकी height को control नहीं कर सकता, height इसकी full रहेगी, ठीक है, इसने जो area लिया उसके बाद जो height है वो इसकी full रहेगी, तो मैंने के width को control किया, width मैंने set किया 200, इ center वाला part है, वो center वाला जो area है, पैनल, वो automatically stretch हो जाता है, fine, तो अगर आप इससे resize करते हैं, तो भी आप इसको देख सांगेंगे कि आपका design है, वो responsive design होता है, ठीक है, यह देखेंगे, जैसे-जैसे मैं इसको छोटा करूंगा, वो इससाब से adjust होता है, तो yellow वाला जितने मे panels को add किया, ठीक है, तो next video में आप बात करेंगे कि आप panel में दूसरे components को कैसे add कर सकते हैं, कैसे आप designs को create कर सकते हैं, fine, okay, thanks for watching and subscribe for more videos, thank you.